मैं Prof Savindra Singh अपने ज्योग्राफी लेक्चर सीरीज में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ। आज हम भारत के विशाल मैदान की रचना के संदर्भ में चर्चा करेंगे। Today I will talk about the formation of Great Plains of India. Bharat का विशाल मैदान पश्चिम में राजस्थान से लेकर के पूर्व में आसाम तक फैला हुआ है और हिम, उत्तर में हिमालय पर्वत और दक्षिण में प्रायद्वीपीय भारत के बीच एक संक्रमण मंडल के रूप में है, ट्रांजिशन जोन के रूप में है। यानी the Great Plains of India is a transitional zone between the Himalayas in the north and peninsular India in the south. रचना का अर्थ यहाँ पर है या मेरा तात्पर्य रचना से है, फॉर्मेशन से, लिथोलॉजिकल कंपोजिशन, शैलिकीय बनावट। और इस दृष्टिकोण से हम इस विशाल मैदान को चार भागों में बांटते हैं। नंबर एक भाबर प्रदेश, नंबर दो तराई प्रदेश या मैदान, नंबर तीन बांगर प्लेन और नंबर चार खादर प्लेन। तो ये जो भाबर प्रदेश है वह हिमालय के बाह्य हिमालय यानी आउटर हिमालय या शिवालिक श्रेणियों के पदस्थली के पास वाला हिस्सा होता है। हिमालय से आने वाली नदियाँ जब पदस्थली पर पहुँचती हैं तो वहाँ पर अचानक ढाल में कमी हो जाती है, स्लोप ग्रेडियंट डिक्रीजेस, और नतीजा क्या होता है कि इसे हम जो है जियोमॉर्फोलॉजी में ब्रेक इन स्लोप कहते हैं, ढाल भंग कहते हैं, यानी ढाल में ब्रेक हो गया है। और जो नदियाँ का प्रवाह वेग भी कम हो जाता है ढाल कम होने के कारण, तो उनके साथ जो बड़े-बड़े बोल्डर्स, कोबुल्स, पेबुल्स, ग्रेवल्स इत्यादि आ रहे थे, वो सभी पदार्थ इस पदस्थली के बाद एक संकरी पट्टी में जमा हो जाते हैं। और इस पथरीले हिस्से को, पथरीले का मतलब है कि बोल्डर, पेबुल्स, पेबुल्ड ट्रैक्ट को, पेबुल्ड ट्रैक्ट को, यानी ये पेबुल यानी गोलाश्म युक्त पट्टी को हम भाबर पट्टी कहते हैं, जिसमें नदियों का जो जल है अदृश्य हो जाता है, यानी नीचे चला जाता है, वो दिखाई नहीं पड़ता है। और इसका नामकरण भाबर प्रदेश हुआ क्योंकि यहाँ पर ऊँची और लंबी लंबी घासें होती हैं, जिनका स्थानीय नाम है भाबर। उसी के आधार पर इसको हम भाबर प्रदेश कहते हैं। और इन घासों का उपयोग क्या होता है? रस्सी बनाने में, चटाई बनाने में इनका उपयोग होता है। जब और दक्षिण की तरफ चलते हैं तो जब जहाँ पर ये बोल्डर वाली सीमा समाप्त होती है तो नदियाँ अपने साथ बारीक पदार्थों को जमा करती हैं अलूबियल फैंस के रूप में, जलोढ़ पंखों के रूप में। और यहाँ पर जो सतह है, भूतल के जो सतह ग्राउंड सरफेस है, वो समतल हो जाती है, चौरस हो जाती है, flat. The ground surface become flat and plain. नतीजा क्या होता है कि नदियों का जल इस पे फैल जाता है। जैसे देखिए, आपका जो घर का जो फर्श होती है उसमें पानी गिरता है तो फैल जाता है ना, लेकिन वो बह के आगे तो नहीं बढ़ता है। तो यहाँ भी इसमें नदियों का जल फैल जाता है, वो आगे उसका में बहाव नहीं हो पाता है। इसलिए कहते हैं इस तरह के अपवाह को, ड्रेनेज को कहते हैं डिफेक्टिव ड्रेनेज, यानी इनकम्प्लीट ड्रेनेज, अपूर्ण अपवाह कहते हैं। और ये जल ज्यादातर रिस करके नीचे चला जाता है। परिणाम यह होता है कि जमीन में नमी ज्यादा हो जाती है। The ground becomes damp and wet. इसी कारण से इसको क्या कहते हैं? तराई। तराई माने क्या होता है? हिंदी में क्या कहेंगे? वो तर, अंग्रेजी में कहेंगे वेट या डैम्प। तो ये तराई रीजन यानी तर प्रदेश है। यहाँ पर जानते हैं ये जो भू, भूजल है, ग्राउंड वाटर टेबल है, वो बहुत ऊपर होता है, बहुत कम गहराई तक ही बोरिंग करने के पंपिंग सेट में या हैंड पाइप में पानी मिल जाता है। तो इस तराई क्षेत्र जो पहले था वो साल और पाइन के घने वनों से आच्छादित था, लेकिन वर्तमान समय में क्या किया गया है कि इसमें अधिकांश वनों को साफ कर दिया गया है और उस पर अब कृषि की जा रही है, जिसमें गन्ने की खेती प्रमुख है, धान की खेती प्रमुख है, मक्का है, गेहूँ है और तिलहन, ऑयल सीड्स, इनकी खेती की जाती है। खास करके उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में, उत्तराखंड के तराई क्षेत्र में और बिहार के तराई क्षेत्र में सबसे ज्यादा तो उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के तराई क्षेत्र में कृषि की जाती है।
अब जो है नदियों के बीच का जो भाग होता है, दो नदियों के बीच का भाग और नदियों के जो किनारे वाले भाग होते हैं दोनों तरफ, जहां पर बाढ़ के समय नदी का जल दोनों छोरों पर, दोनों किनारों को पार करके फैल जाता है, उसको हम कहते हैं फ्लड प्लेन, बाढ़ का मैदान। और देखिए पहले एक टर्म और जानिए कि नदी का जल जब उसमें बाढ़ आती है तो किनारों को पार करके बाएं किनारे और दाहिने किनारे दोनों तरफ फैलता है, और जो इसके पहुंचने की अंतिम सीमा होती है, यानी जिस अंतिम सीमा तक ये जल पहुंचता है उसको ब्लफ कहते हैं, B L U F F, bluff. तो नदी के किनारे दोनों तरफ ब्लफ होते हैं, ऊंचे भाग होते हैं। ब्लफ माने ऊंचा भाग, यानी उसके, उसको पार करके पुनः जो है जल आगे और नहीं फैल पाता है। तो ये बाढ़ मैदान है जिसमें नदियां प्रतिवर्ष अपने साथ लाई हुई नई मिट्टी का जमाव करती रहती। फ्रेश सॉइल इज डिपॉजिटेड, जिसको क्या कहते हैं, अलूबियम या जलोढ़। तो जिसमें क्ले होती है, सिल्ट होती है, ग्रेवल्स होता है, ये कुल मिला जुला जो भाग होता है उसको जलोढ़ या कांप या अलूबियम कहते हैं। और चूंकि प्रतिवर्ष बाढ़ का पानी इनके एरिया में, इस बाढ़ मैदान में पहुंच जाता है, इसलिए प्रतिवर्ष मिट्टी का नवीनीकरण होता रहता है, यानी soil is renewed every year and soil is enriched every year. उसमें पोषक तत्वों का नवीनीकरण प्रतिवर्ष होता रहता है, इसलिए ये बहुत उपजाऊ होते हैं। इनको कहते हैं खादर प्रदेश। खादर प्रदेश माने मोटी भाषा में नदी का बाढ़ क्षेत्र। और ब्लफ के बाद जो ऊंचा वाला भाग होता है, जहां पर नदी का जल अधिकतम बाढ़ के समय भी नहीं पहुंच पाता है, उसे बांगर कहते हैं। तो Bangar is the higher land where the river water does not reach. और इस बांगर को हम मैदान के विभिन्न क्षेत्रों में अलग-अलग नामों से जानते हैं। जैसे पश्चिम बंगाल में इसे बैरिंड फील्ड कहते हैं, B A R I N D, Barind क्षेत्र कहते हैं। और इसको इंग्लिश में वरेंद्र वरेंद्र क्षेत्र कहते हैं और लोकल बंगाली भाषा में इसे कहते हैं बोरेंद्रो भूमि बोरेंद्रो भूमि। और ये जो है वो लोकल नाम है। और इस एक्चुअली जो बैरिंड फ़ील्ड है, बांगर वाला हिस्सा, वह बंगाल बेसिन में केंद्रित है, जिसका लगभग दो तिहाई भाग बांग्लादेश में चला गया है। केवल एक तिहाई भाग भारतीय राज्य पश्चिम बंगाल में। ये डेल्टा प्रदेश जो है उसके ऊपरी भाग में, जैसे उत्तरी मिदनापुर है, दिनाजपुर है, मालदा है इत्यादि जगहों पर ये बोरेंद्रो भूमि पाई जाती है। और उत्तर प्रदेश में गंगा और जमुना नदी का जो दुआबा क्षेत्र है, यानी जहाँ दो नदियाँ मिलती हैं तो संगम से ऊपर वाले दो नदियों के बीच वाले भाग को दुआब कहते हैं, दुआबा क्षेत्र कहते हैं। तो इसके दो भाग होते हैं, एक लोअर दुआब और एक होता है अपर दुआब। तो लोअर दुआब में तो क्या होता है, खादर होता है, और जिसको कछार भी कहते हैं। नदियों के किनारे वाले लोग जो हैं वो इसको भलीभांति जानते हैं कि कछार किसे कहते हैं, खादर कहते हैं। लेकिन जो ऊपर वाला भाग होता है, यानी अपर दुआब जो क्षेत्र होता है, उसको यानी गंगा जमुना के अपर दुआब क्षेत्र में इसको भूर कहते हैं या भूड़ कहते हैं, बी एच यू आर. और इसकी रचना जो होती है, इसका जो फॉर्मेशन होता है, कंपोजिशन होता है, वह साल्टी और अल्कलाइन तत्वों से होती है, यानी नमकीन और क्षारी पदार्थों से होती है, जिसे रेह कहते हैं, आर ई एच या कलार कहते हैं इसको। और इसी से ऊसर लैंड बन जाता है, ऊसर भूमि, बैरन लैंड, और जो उपजाऊ बहुत कम होता है। हाँ, जब इसकी गहरी सिंचाई की जाती है तब इसमें फसलों का उत्पादन होता है। वर्तमान समय में गहरी सिंचाई के कारण ही, ज्यादा सिंचाई के कारण ही ये रेह क्षेत्र का विस्तार वो हो गया है। तो इस तरह से विशाल मैदान के ये चार भाग हैं, भाबर, फिर तराई, फिर बांगर और खादर। अब हम अगले अपने लेक्चर में विशाल मैदान के की उत्पत्ति पर हम चर्चा करेंगे कि विभिन्न विद्वानों के अनुसार किस तरह से इस विशाल मैदान का निर्माण हुआ है।
बस आज इतना ही। रात के करीब इस समय रिकॉर्ड करते समय दस बजकर के पैंतालीस मिनट हो गए, पौने ग्यारह बज रहा है रात के जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं। अब इसको अभी जो है अपलोड करूंगा मैं। शुभ रात्रि, नमस्कार। ये शायद वीडियो आपको कल सवेरे मिले, लेकिन मैं अपलोड अभी करूंगा जी। नमस्कार।